भारतीय तिरंगे को लेकर विवादित बयान देने वाली पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती के जम्मू पहुंचते ही लोगों ने विरोध का सामना करना पड़ा। एयरपोर्ट से बाहर निकलते ही महबूबा को काले झंडे दिखाए गए और महबूबा गो बैक के नारे लगे। पीडीपी अध्यक्ष को सरकारी गेस्ट हाउस में ठहराया गया है, जहां उन्होंने पीडीपी के वरिष्ठ नेताओं की बैठक ली। भाग ले रहे पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने महबूबा मुफ्ती को विश्वास दिलाया कि जम्मू कश्मीर की डिग्निटी और पहचान को वापस लाने के संघर्ष में सब उनके साथ हैं। कश्मीर घाटी के जिला शोपियां के एक गांव मंत्री बुग में सेना की चौंतीस आर आर और म्युनिसिपल काउंसिल द्वारा संयुक्त रूप से स्वच्छ भारत मिशन के तहत सफाई अभियान चलाया गया। इस अभियान में मकामी लोगों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। वहीं इस दौरान सेना और सिविल के डॉक्टरों द्वारा फ्री मेडिकल ट्रीटमेंट और दवाइयां बांटी गईं। बच्चों ने इसमें बड़े उत्साह के साथ भाग लिया। सेना ने कार्यक्रम के बाद बच्चों को रिफ्रेशमेंट दी। वहीं लोगों ने सेना के इस प्रयास की बहुत सराहना की। श्रीनगर के जीएमसी कॉलेज के बाहर पैरामेडिकल के विद्यार्थियों द्वारा प्रदेश सरकार के खिलाफ अपने भविष्य को लेकर नारेबाजी कर विरोध प्रदर्शन किया गया। उन्होंने आरोप लगाया कि हमारा कोर्स दो वर्ष का होता है और हम फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं और अब दो साल हो गए, ना तो एग्जाम हुए और ना ही कुछ और। प्रबंधन हमें घुमाए जा रहा है। उन्होंने मांग की कि हमारा ऑनलाइन एग्जाम लिया जाए, हमारे भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं किया जाए। श्रीनगर में कांग्रेस पार्टी मुख्यालय में कांग्रेस महिला द्वारा महिला और दलित उत्थान विरोधी दिवस मनाया गया। सभी वक्ताओं द्वारा देश भर में महिला उत्पीड़न और सुरक्षा को लेकर निंदा की गई। उन्होंने केंद्र से महिलाओं की सुरक्षा के लिए ठोस और कड़े कदम उठाने की अपील की। वहीं उन्होंने देश में बढ़ रहे बलात्कार को लेकर केंद्र की कड़ी निंदा भी की। उन्होंने केंद्र को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को व्यवहारिक रूप देने की अपील की है। जम्मू कश्मीर हेल्थ कंसोलिडेटेड कर्मचारियों द्वारा अपनी मांगों को लेकर डायरेक्टरेट ऑफिस हेल्थ बेमिना में विरोध प्रदर्शन किया गया। उन्होंने दो हज़ार अठारह के एस आर ओ चार सौ साठ को लागू करने की मांग के साथ एस आर ओ के तहत सर्विसेज को रेगुलराइज करने और साथ ही वेतन देने की भी मांग रखी। जम्मू के पीएचई डेली वेजर्स कर्मचारियों द्वारा अपनी मांगों को लेकर यूटी प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी कर विरोध प्रदर्शन किया गया। उन्होंने मांग की कि हमें रेगुलराइज किया जाए, मिनिमम वेजेस एक्ट लागू किया जाए और हमारा बकाया वेतन जल्द से जल्द रिलीज किया जाए। जम्मू मेयर चंद्रमोहन गुप्ता और जी एम सी कमिश्नर अवनी लवासा ने अन्य अधिकारियों के साथ बंदूरक का निरीक्षण किया और इस स्थान पर चल रहे विकास गतिविधियों का जायजा लिया। वहीं मेयर द्वारा डीप ड्रेन और चेन लिंक्ड फेंसिंग का बंदूरक में शिलान्यास किया गया।
कश्मीरी युवाओं को एडवेंचरस स्पोर्ट्स गतिविधियों के लिए प्रोत्साहित करने के लिए भारतीय सेना ने सिंध नदी के किनारे सोनमर्ग की खूबसूरत वादी में एडवेंचरस स्पोर्ट्स और पिकनिक के साथ एक इंटरैक्टिव कार्यक्रम का आयोजन किया। सभी बच्चों द्वारा बड़े उत्साह के साथ इसमें भाग लिया गया। इस तरह के कार्यक्रम से युवाओं और सेना के बीच समझ और संबंध मजबूत होंगे। जम्मू कश्मीर में कोरोना के पाँच सौ चौबीस नए मामले सामने आए हैं। वहीं दूसरी तरफ छह सौ इक्यावन लोगों ने कोरोना वायरस को पिछले चौबीस घंटे में मात दी और स्वस्थ हुए। प्रदेश सरकार द्वारा जारी बुलेटिन के मुताबिक पूरे जम्मू कश्मीर में अब तक एक हजार पाँच सौ सत्रह लोगों की इस महामारी से मौत हो चुकी है। वहीं प्रदेश में सबसे ज्यादा प्रभावित जिला श्रीनगर रहा, जहां कोरोना के एक सौ पचपन नए मामले सामने आए हैं। वहीं अगर जम्मू संभाग की बात करें तो यहां कोरोना के एक सौ पिचासी नए मामले सामने आए हैं। तो वहीं दूसरी तरफ कश्मीर संभाग में तीन सौ उनचालीस नए मामले सामने आए। इसके बाद पूरे जम्मू कश्मीर में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर सत्तानवे हजार दो सौ चौबीस हो गई है।